जय हिंद डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से LearnWay Defence YouTube channel पर। और इस वीडियो में हम लोग काइनेमेटिक्स का पार्ट थ्री करने जा रहे हैं। लेक्चर थ्री है आप लोगों का। अगर आप लोगों ने पिछले दो लेक्चर्स को नहीं देखा है तो उन्हें जाकर जरूर देखिएगा। वन डायमेंशन मोशन का ये प्रैक्टिस सेशन है या Straight line in Motion का प्रैक्टिस सेशन है। तो अगर आप लोगों ने फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट को नहीं देखा है उसे जाकर जरूर देखिए, उसके बाद ही इस पार्ट को देखिएगा, क्योंकि ये न्यूमेरिकल्स और कॉन्सेप्चुअल का टेस्ट है या प्रैक्टिस सेशन है। तो उस, ये आपको जब ही आसानी से आएंगे जब आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। अगर आप लोगों के ऑलरेडी क्लियर है तो आपको देखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप लोगों को लगता है कि कुछ डाउट है तो उस लेक्चर्स को जाकर जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको हर कॉन्सेप्ट क्लियर हो और आप इन क्वेश्चंस को ईजिली कर पाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग नोट्स के लिए परेशान हो तो फिजिक्स के नोट्स के लिए आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो LearnWay Defence ऐप को। जितने भी पीडीएफ्स हैं वो LearnWay Defence ऐप पर अवेलेबल हैं, फ्री में हैं। और प्रैक्टिस के लिए ऑनलाइन टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस के लिए आप लोग इंस्टॉल कीजिए LearnWay Prime App को। और अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम रहती है तो आप इस दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हो। और फिजिक्स के फुल कोर्स के लिए आप लोग LearnWay Defence यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जिन स्टूडेंट्स ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियोज के नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, वीडियो को पॉज कीजिएगा, फिर उसके बाद चेक कीजिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो students option number D one is to three को चुनना है उन सभी का आंसर राइट है। किस तरीके से, तो यहाँ पर आप लोगों को दे रखा है the displacement time graph for two particles A and B are straight line. जो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है दो पार्टिकल्स के लिए वो ए और बी Straight line दे रखा है और उनके एंगल्स आप लोगों को बता रखे हैं thirty degree and sixty degree with time axis. तो जैसा कि आप लोगों को पता है एक्स टी का ग्राफ क्या होता है, जैसे कि हम लोगों ने अपने पिछले लेक्चर्स में डिस्कस किया है। तो ये आपको दे रखा है एक पार्टिकल 30 डिग्री पर है और बी पार्टिकल आप लोगों का 60 डिग्री पर है। तो यहाँ पर आप लोगों से रेशियो पूछा गया है वेलोसिटीज का। तो जैसे कि हम लोगों ने एक्स टी ग्राफ में देखा था, जब हम लोग स्लोप निकालते हैं, जब हम लोग स्लोप निकालेंगे इस ग्राफ से तो वो क्या देगा आप लोगों को वेलोसिटीज देगा। तो बी ए के लिए भी आप लोग निकाल लीजिए, बी ए के लिए हो जाएगा ten thirty which is equal to one by root three और बी भी हो जाएगा आप लोगों का ten sixty which is equal to root three. तो जब आप लोग इनका रेशियो लोगे तो वो आएगा आप लोगों का one is to three. I hope आप सभी को ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर टू, वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो students option number A 25 kilometre per hour को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर रॉन्ग है। अक्सर स्टूडेंट इन टाइप के क्वेश्चन में गलती क्या करते हैं, एवरेज स्पीड पूछी गई है तो वो क्या करेंगे, 20 किलोमीटर को लेंगे, 30 को, then divided by two which is equal to 25। ये गलत है। क्यों गलत है? तो ये वाला फॉर्मूला आपका कब काम आता है, जब पार्टिकल ने जो मोशन कवर किया है हाफ टाइम में we one velocity से किया हो और हाफ टाइम में we to velocity से किया हो, तब जाकर ये फॉर्मूला करेक्ट होगा। लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है जो कार है उसने ट्रेवल किया है ए से बी तक 20 किलोमीटर पर आवर और रिटर्न आई है 30 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला एप्लीकेबल नहीं होगा। इसमें क्या होगा, जब पार्टिकल या जब कार आप लोगों की हाफ डिस्टेंस v1 से करता है और सेकंड हाफ डिस्टेंस v2 से करता है, तो इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, एक डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड और एक आप लोगों का कॉन्सेप्ट बेस्ड। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले टाइम निकालेंगे कि ए से बी तक जाने में कितना टाइम लगा और बी से ए तक आने में कितना टाइम लगा। फिर उसके बाद हम लोग इसकी एवरेज स्पीड निकालेंगे, क्योंकि एवरेज स्पीड क्या होता है, एवरेज स्पीड होता है आप लोगों का total distance upon total time taken. ये क्वेश्चन लेंथ ही जरूर रहेगा, लेकिन आपको ये दोनों कॉन्सेप्ट समझने होंगे। तो सबसे पहले हम लोग टी वन निकाल लेते हैं। टी वन क्या होगा, ए से बी तक। तो जैसे कि आप लोगों को पता है स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम बराबर हो गया आप लोगों का डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस हमने अगर x मानी a से b तक, ये डिस्टेंस आप लोगों की x है जो कि 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मोशन करती है, और t2 आप लोगों का आ जाएगा x by 30 kilometre per hour. तो ये t1 आ गया, ये t2 आ गया, टोटल डिस्टेंस आप लोगों की हो गई 2x। तो एवरेज स्पीड क्या हो गई आप लोगों की, तो ये हो गया आप लोगों का 60 इंटू टू एक्स, और यहाँ पर आ जाएगा three x plus two x कितना हो गया फाइव एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल, ये twelve time and twelve into two कितना हो जाता है ट्वेंटी फोर। तो ये आप लोगों का करेक्ट आंसर हो गया ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर आवर। और इसका सिंपल तरीका क्या है, जब आप लोगों को इस टाइप से दे रखा हो, यानी जो हाफ डिस्टेंस है वो एक स्पीड से और सेकंड हाफ डिस्टेंस जो है वो दूसरी स्पीड से, और ये वाला जो कॉमन फॉर्मूला है वो ये जब है जब आप लोगों की कुछ टाइम के लिए इस स्पीड से चला और सेकंड टाइम के लिए जो कार है वो दूसरी स्पीड से चली, तब आप लोग उनका इस तरीके से एवरेज निकाल सकते हो। लेकिन जब आप लोगों को डिस्टेंस हाफ हाफ दे रखी हो तब वहां पर आप लोगों को लगाना होता है direct formula two V one V two upon V one plus V two. Calculate कर लेते हैं। वी वन की वैल्यू, स्पीड को हम यहाँ पर वी से डिनोट कर रहे हैं, कंफ्यूज मत करिएगा, और V one plus V two क्या हो जाएगा twenty plus thirty is equal to fifty, zero से जीरो कैंसिल, फाइव से फोर टाइम, फोर टू जा एट एंड एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो twenty four kilometre per hour, again same answer. तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। आप लोग इन दोनों फॉर्मूले को नोट कर सकते हो, और ये वाली अप्रोच आप लोगों की जब रहनी चाहिए जब आप लोगों को कोई भी फॉर्मूला समझ में नहीं आ रहा है। इस तरीके से जल्दबाजी में गलत बिल्कुल मत करके आइएगा, पहले समझ लीजिए कि ये वाला फॉर्मूला कब लगेगा। ये वाला फॉर्मूला तब लगेगा जब आप लोगों की कुछ टाइम के लिए we one velocity से चला और कुछ टाइम के लिए we to velocity से चला, तब आप लोग इस टाइप से एवरेज ले सकते हो। लेकिन जब आप लोगों को हाफ डिस्टेंस we one velocity से कवर हुई है और हाफ डिस्टेंस we to velocity से कवर हुई है, तब आप लोगों को यहाँ पर two V one V two by V one plus V two आप लोगों को यूज करना होगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरीके से क्लियर हुआ होगा। उम्मीद करते हैं एग्जाम में आपसे इस टाइप के क्वेश्चन में कोई गलती ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए आप लोगों का आंसर।
आई होप आप सभी ने कर लिया होगा। जिन स्टूडेंट से नहीं हुआ वो लोग देख लीजिए। यहाँ पर दिया गया है one car moving on a straight road cover one third of the distance, यहाँ पर वन थर्ड आएगा, one third of the distance with twenty kilometre per hour and the rest with sixty kilometre per hour. तो यहाँ पर हमें इक्वल डिस्टेंस नहीं दे रखी है। अगर हम लोग फिर से ए और बी पॉइंट माने तो जो डिस्टेंस है वन थर्ड वो आप लोगों की कवर हो रही है ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और जो रेस्ट डिस्टेंस है टू थर्ड यानी टू बाई थ्री एक्स, अगर ये एक्स है टोटल सिक्सटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। तो अब आप लोगों को यहाँ पर एवरेज स्पीड फाइंड करनी है, तो वो बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर हम लोग जनरल अप्रोच के साथ जाएंगे। यहाँ पर क्या कैलकुलेट करेंगे हम लोग, सिंपल टाइम कैलकुलेट करेंगे। तो टी वन आप लोगों का हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस हो गई आपकी एक्स बाई थ्री और स्पीड आपकी ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, तो वो हो गया आप लोगों का x by sixty kilometre, x by sixty hour. इसी तरीके से हम लोग टी टू निकालेंगे तो वो हो जाएगा आप लोगों का two by three x upon sixty, तो ये आप लोगों का आ जाएगा x by ninety, six three eighteen, sixteen two three one eighty और टू से कैंसिल करने पर एक्स बाई नाइनटी आर. तो ये हमारे दोनों टाइम आ चुके हैं और हमने देखा एवरेज स्पीड क्या होती है, total distance upon total time taken. Total distance है अपनी एक्स, टोटल टाइम लिया गया है x by sixty plus x by ninety. तो हमारा जो एलसीएम आएगा, एलसीएम आ गया आप लोगों का वन एट्टी, सिक्स से थ्री टाइम और नाइन्टी से ये two time, one eighty x by five x, five से ये कैंसिल हो गया थर्टी सिक्स टाइम, तो एक्स एक्स कैंसिल, ये आप लोगों का आ गया thirty six kilometre per hour. Clear है? तो जिन स्टूडेंट्स ने ऑप्शन नंबर डी को चुना है उन सभी का आंसर राइट है। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। समझ में आ रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिएगा अपने आंसर को। आई होप आप सभी ने कर लिया होगा। तो चलिए देखते हैं क्या पूछ रहा है। The ratio of the numerical value of the average velocity and average speed of a body is always. तो यहाँ पर ये ध्यान रखिए, जब भी रेशियो की बात आती है तो पूछा क्या गया है आप लोगों से, average velocity is to average speed. तो ये रेशियो हम लोगों से पूछा गया है कि ये यूनिटी रहेगा या यूनिटी या उससे कम रह सकता है, यूनिटी या उससे ज्यादा रह सकता है, या फिर हमेशा लेस देन यूनिटी रहेगा। तो अगर हम लोग बात करें वेलोसिटी की, तो वेलोसिटी आप लोगों की जीरो भी हो सकती है, जबकि स्पीड आपकी कभी जीरो नहीं होगी। वेलोसिटी क्यों जीरो होगी, जो कि हमने फर्स्ट पार्ट में किया है, तो जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता है वो लोग जाकर जरूर देखिए। और अगर हम लोग बात करें एवरेज वेलोसिटी की, तो वो स्पीड से कम भी हो सकती है। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप लोगों का डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस से कम हो जाता है तो वहां पर आपकी वेलोसिटी भी कम आएगी। क्लियर है? तो इसलिए जो रेशियो होगा वो लेस देन यूनिटी रहेगा या यूनिटी हो जाएगा। जिस केस में आप लोगों का अगर Straight line Motion हो रहा है जिसमें आप लोगों का डिस्प्लेसमेंट एंड डिस्टेंस दोनों बराबर हैं, तो उस केस में आप लोगों की velocity as well as speed same रहेगी, तो वहां पर आपका आंसर आ जाएगा वन रेशियो का। लेकिन अगर आप लोगों का कुछ इस टाइप से केस बनता है और इसमें जो डिस्प्लेसमेंट है वो लेस होगा डिस्टेंस से तो वहां पर आप लोगों की वेलोसिटी कम होगी in comparison to speed, so वो आप लोगों का हो जाएगा लेस देन वन। तो ये बात आप लोग ध्यान रखिए कि आप लोगों से पूछा गया है velocity is to speed ratio पूछा गया है या स्पीड इज टू वेलोसिटी पूछा गया है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें जिससे कि आप लोगों को एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर फाइव, वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए अपने राइट आंसर को। आई होप आप सभी ने कर लिया होगा। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है the instantaneous velocity of a body can be measured, यानी जो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होती है बॉडी की वह किसके द्वारा मेजर की जाती है। तो जो students option number C by speedometer चुन रहे हैं उन सभी का आंसर रॉन्ग है। तो आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं स्पीडोमीटर स्पीड को मेजर करता है ना कि वेलोसिटी को। पहली बात, अक्सर स्टूडेंट यहाँ पर यही गलती करते हैं कि उनको लगता है स्पीडोमीटर आप लोगों की इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को बता सकता है, नहीं, जबकि वो आपकी इंस्टेंटेनियस स्पीड को बताता है। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को फाइंड करने के लिए हम लोग किस मेथड का यूज करेंगे, ग्राफिकल मेथड। इस टाइप से आप लोगों का एक्स और टी का जब ग्राफ होगा उसमें जैसा भी आप लोगों का ग्राफ बने Straight line या इस तरीके से, तो जब भी हम लोग उस पर टेंजेंट लेंगे वहां से हम लोग उसकी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स, वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए अपने राइट आंसर को। आई होप आप सभी ने कर लिया होगा। तो यहाँ पर पूछा गया था acceleration of a moving body can be found from, यानी गतिशील पिंड का त्वरण किसके द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप से क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों से एक्सेलरेशन पूछा गया है, तो हमें पता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ का, ये आपका वेलोसिटी ये हो गई आपका टाइम, अगर इसका हम स्लोप निकाल लें तो हमें एक्सेलरेशन मिल जाएगा, तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। अगर हम लोग और ऑप्शंस की बात करें, area under velocity time graph हमें क्या देगा, जब अगर हम लोग एरिया निकालेंगे वेलोसिटी टाइम ग्राफ का तो वो हमें डिस्प्लेसमेंट देगा। क्या देगा, डिस्प्लेसमेंट। आप लोग नोट कर सकते हो, जब हम लोग area under velocity time graph निकालेंगे तो वो हमें देगा डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन, और slope of velocity time graph आप लोगों को देगा एक्सेलरेशन यानी त्वरण। Slope of distance time graph क्या देगा, जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा वो आपको देगा स्पीड। यहाँ पर डिस्टेंस टाइम ग्राफ है, अगर डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ होता तो वो आपको वेलोसिटी देता, यहाँ पर ये देगा आप लोगों को स्पीड। और area under distance time graph क्या देगा, ये आप लोगों को कुछ नहीं देगा। आई होप आप सभी को ये समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर सेवन। वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर किसी का गलत नहीं होना चाहिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो जो students option number A four metre per second square को चुनना है उन सभी का आंसर राइट है। तो यहाँ पर आप लोगों से एक्सेलरेशन पूछा गया टी बराबर टू सेकंड पर और डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन आपको दे रखा है, तो आपको पता होना चाहिए जब आप लोग डिस्प्लेसमेंट का डबल टाइम डिफ्रेंशिएशन करते हो तब आप लोगों को एक्सेलरेशन मिलता है। तो टाइम के रेस्पेक्ट में डिस्प्लेसमेंट का डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए, d x over d t वो हो जाएगा आप लोगों का four t plus one plus zero.
और ये हमें क्या मिल गई वेलोसिटी। और अगर हम लोग बात करें एक्सेलरेशन की तो वहां पर आप लोगों को एक और बार डिफ्रेंशिएशन करना होगा, यानी d two d square x over d t square, तो वो हो जाएगा आप लोगों का four into one plus zero, तो ये क्या आ जाएगा आप लोगों का four metre per second square. यहाँ पर t equals to two second की जरूरत नहीं पड़ी। अगर यहाँ पर क्यूब होता तब आप लोग t की वैल्यू पुट करते और आप लोगों का आंसर आ जाता। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number eight, acceleration of particle changes when, यानी कि किसी कण का त्वरण कब परिवर्तित होगा यदि, तो ये भी आप लोगों का काफी कॉमन क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक्सेलरेशन पार्टिकल का कब चेंज होगा। हम लोगों ने देखा है जब भी मैग्नीट्यूड चेंज होता है वेलोसिटी का, एक्सेलरेशन चेंज होगा, लेकिन अगर आप लोगों का वही सर्कुलर मोशन है तो उसमें आपकी डायरेक्शन भी चेंज होती है, तो वहां पर आप लोगों का टेंजेंशियल एक्सेलरेशन चेंज होता है। यहाँ पर एक्सेलरेशन जनरल वर्ड दिया गया है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन सेम रहेगा, यानी कि जिसमें आपका मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होगा तो वहां पर वो एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, लेकिन डायरेक्शन चेंज होने की वजह से टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं रहेगा। तो यहाँ पर ये दोनों फैक्टर काम आएंगे, डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी चेंज होगी तब भी आपका एक्सेलरेशन चेंज होगा और मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी चेंज होगा तब भी आप लोगों का एक्सेलरेशन चेंज होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आप लोगों का करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number nine, velocity time curve for a body projected vertically upward is. तो वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। इस टाइप के क्वेश्चन को अपनी कॉपी में शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में लिख लीजिए, क्योंकि ये आप लोगों को एंड में काफी काम आने वाले हैं। जो इन टिप्स को अभी से फॉलो करेंगे उनका एग्जाम डेफिनेटली अच्छे से होगा। तो हम लोग इमेजिन करते हैं कि हमने किसी बॉडी को या बॉल को ऊपर की ओर फेंका, तो ऊपर की ओर फेंकने के लिए हमारी जो इनिशियल वेलोसिटी रहेगी वो कुछ रहेगी, और जिन स्टूडेंट्स को ग्राफ बनाने में प्रॉब्लम आती है वो इस वीडियो को देखकर आप समझ जाएंगे। तो हम लोग देख लेते हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ किस तरीके से ड्रॉ करना है। ये आपकी वेलोसिटी हो गई बढ़ती हुई और ये आपका टाइम बढ़ता हुआ। तो जब हम लोग किसी बॉल को फेंक रहे हैं तो उस समय हमारा टाइम है जीरो, स्टार्टिंग कर रहे हैं, और वेलोसिटी हम लोग लगा कर देंगे, यानी कि कुछ वेलोसिटी देंगे तभी वो ऊपर जाएगा, यानी कि हमारे जो पॉइंट वन है वो यहाँ से स्टार्ट होगा, कुछ वेलोसिटी हम ऑलरेडी दे रहे हैं जीरो सेकंड पर, और जैसे जैसे बॉल ऊपर की ओर जाएगी तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी, तो हमें नीचे की ओर आना होगा और हमारा जो टाइम है वो क्या होगा, इंक्रीज होता हुआ जाएगा, तब जाकर हमारी कुछ इस तरीके से Straight line बनेगी। क्लियर है? यहाँ पर जो एक्सेलरेशन हो रहा है वो नेगेटिव है, तो उसे हम रिटार्डेशन भी बोल सकते हैं, और वो एक्सेलरेशन किसकी वजह से है, ग्रेविटी की वजह से, क्योंकि हम ग्रेविटी के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं तो उसकी वजह से जो एक्सेलरेशन है वो नेगेटिव जी आएगा, यानी कि रिटार्डेशन है, क्योंकि बॉल की velocity at a certain height वहां जाकर जीरो हो जाएगी, फिर वो दोबारा से गेन करेगा वेलोसिटी को और फिर जाकर जमीन पर लगेगा। तो इसलिए यहाँ पर जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है वो किस तरीके से बनेगा, Straight line. आई होप आप सभी को ये क्लियर हुआ होगा। तो डी Straight line आप लोगों का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number ten, a ball thrown vertically upward after reaching a maximum height h return to the starting point after a time of ten second, its displacement is. तो वीडियो को पॉज कीजिए और चेक कीजिए इस क्वेश्चन के आंसर को, ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन को।
तो जिन स्टूडेंट्स ने ऑप्शन नंबर डी जीरो को चुना है उन सभी का आंसर राइट है। किस तरीके से आपने किसी बॉल को वर्टिकली अपवर्ड थ्रो किया और एच हाइट तक रीच करने के बाद वह नीचे की ओर वापस आ गई। तो इसमें आप लोगों से डिस्प्लेसमेंट पूछा गया है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, इनिशियल पॉइंट से लेकर फाइनल पॉइंट के बीच की जो दूरी होती है उसे हम लोग डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो ये सेम बेस पर आ चुकी है, यानी कि इनका जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या होगा, जीरो। आई होप आप सभी को ये क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर इलेवन, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमेशा कंफ्यूजन रहता है, लेकिन इस बार आप लोगों का ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। A truck and a car moving with equal velocity, on applying the brakes both will stop after certain distance then. तो वीडियो को पॉज कीजिए और बिना गेस करे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो जब हम लोग ब्रेक लगाते हैं तो उस पर एक फोर्स लगती है और फोर्स का फॉर्मूला क्या रहता है हमारा एम ए। और अगर हम लोग यहाँ से मास की बात करें तो ट्रक का mass is greater than mass of car. तो अब आप लोगों को यहाँ पर दे रखा है कि दोनों सेम वेलोसिटीज के साथ मूव कर रहे हैं और ब्रेक लगाने के बाद वो स्टॉप हो जाएंगे, तो हमारी इनिशियल वेलोसिटी दोनों की सेम रहेगी। ट्रक की इनिशियल वेलोसिटी you है और कार की भी आप लोगों की यू है, लेकिन फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, वो आप लोगों की हो जाएगी जीरो, क्योंकि दोनों ब्रेक लगाने के बाद एक सर्टेन डिस्टेंस पर रुकेंगे और वही हमें चेक करना है कौन सबसे ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा या दोनों सेम डिस्टेंस पर जाकर रुकेंगे। तो मास हमें यहाँ पर कंसीडर कर लिया है, इनिशियल एंड फाइनल वेलोसिटी देख ली है, तो हमारे पास है वेलोसिटी और यहाँ पर हमें डिस्टेंस निकालनी है और यहाँ पर हमें एक्सेलरेशन भी मिल जाएगा यहाँ से। तो एक्सेलरेशन ऑफ कार क्या हो जाएगा, F upon M, force same है अप्लाइंग द ब्रेक्स, तो जिसका मास ज्यादा होगा उसका एक्सेलरेशन कम होगा। तो acceleration of car is greater than acceleration of truck. तो यहाँ से हमें दो पॉइंट मिल गए, हमारे पास फाइनल वेलोसिटी भी है, इनिशियल वेलोसिटी हम लोगों ने सेम रख ली है और एक्सेलरेशन हमारे पास है। तो यहाँ पर हम लोग थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज करेंगे, v square equals to u square plus two A S. Final velocity हमारी जीरो, यू स्क्वायर की वैल्यू you. अगर हम लोग पहले ट्रक के लिए कैलकुलेट करें टू, और ए आप लोगों का कार का हो गया, ए आप लोगों का ट्रक का हो गया, और एस आप लोगों को कैलकुलेट करना है एस ट्रक। और अगर आप लोग देखो तो यहाँ पर जो एक्सेलरेशन है वो क्या होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि आप लोग ब्रेक लगा रहे हो तो एक्सेलरेशन क्या हो रहा है, घट रहा है, तो वो क्या आ जाएगा, नेगेटिव। तो ये इक्वेशन क्या लिखी जाएगी, u square minus two A T S T. तो अगर हम लोग यहाँ से हमें डिस्टेंस निकालनी है, एस टी क्या हो जाएगी, यू स्क्वायर, फाइनल वेलोसिटी हमारी जीरो है तो यू स्क्वायर अपॉन में टू ए। और इसी तरीके से अगर हम लोग कार के लिए कैलकुलेट करें तो डायरेक्ट हम लोग कर सकते हैं एस सी, यानी speed of car, u square over two A C. तो यहाँ पर हमें ये पता होना चाहिए किसका एक्सेलरेशन ज्यादा है, जिसका एक्सेलरेशन ज्यादा होगा उसका डिस्टेंस जो है कम होगी। यहाँ पर स्पीड नहीं है, ये डिस्टेंस है। तो Distance of car is greater than, तो distance of car is less than the distance of truck, क्योंकि जो एक्सेलरेशन है कार का वो ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू ट्रक, तो इसलिए जो कार होगी वो ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगी, तो जो कार होगी वो कम डिस्टेंस कवर करेगी ट्रक से। Car will cover less distance before rest, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ये एक्सरसाइज है, आप लोगों को जरूर करनी चाहिए। और आप लोगों को ये लेक्चर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है तो प्लीज़ जरूर पूछिए। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाइएगा, जिससे कि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप लोग दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भी चैट कर सकते हो। और नोट्स के लिए आप लोग इंस्टॉल कीजिए LearnWay Defence ऐप को, और प्रैक्टिस के लिए आप लोग इंस्टॉल कीजिए LearnWay Prime App को। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, जो कि आपकी यूनिट टू ही कंटिन्यू होगी। Thank you.